दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है खनिज संसाधन यानी मिनरल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे UPPCS प्रारंभिक परीक्षा, RO ARO यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, लोअर पीसीएस तथा अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एमपीपीसीएस के साथ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग तथा अन्य भर्ती बोर्डों द्वारा भूगोल विषय से आयोजित अध्यापक भर्ती परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं भारत के भूगोल के अंतर्गत खनिज संसाधन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक। पहला प्रश्न है, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र कौन सा है? ऑप्शन है देखिए, कडप्पा तंत्र, धारवाड़ तंत्र, गोंडवाना तंत्र या विंध्य तंत्र। तो सही उत्तर धारवाड़ तंत्र, ऑप्शन बी। दोस्तों भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ तंत्र है। ये शिलाएं अत्यधिक धात्विक हैं जिनमें सोना, लोहा, मैग्नीज, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा आदि खनिज प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है? आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे पूछा गया है कि कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है। तो सही उत्तर धारवाड़ समूह, ऑप्शन डी। दोस्तों याद रखिएगा, धारवाड़ शैल समूह धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है। अगले प्रश्न पर आते हैं, विंध्य शैलों में जिसके बृहद भंडार पाए जाते हैं वो है चूना पत्थर, बेसाल्ट, लिग्नाइट या लौह अयस्क। तो सही उत्तर हो जाएगा चूना पत्थर। दोस्तों विंध्य क्रम की शैलों में स्थूल, मध्य और सूक्ष्म कणों वाले बलुआ पत्थर शैल और चूना पत्थर शामिल हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्न में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? भारत के किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? पश्चिम में, दक्षिण में, उत्तर में या दक्षिण पूर्व में? तो सही उत्तर दक्षिण पूर्व में, ऑप्शन डी। दोस्तों भारत में दक्षिण पूर्व में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं। छोटा नागपुर पठार, दंडकारण्य पठार और ओडिशा पठार इसी क्षेत्र में अवस्थित हैं।
अगले प्रश्न पर आते हैं, राजस्थान की नाथरा की पाल क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? लौह अयस्क, तांबा, सीसा और जस्ता या फिर मैग्नीज? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा लौह अयस्क, ऑप्शन ए। याद रखिएगा दोस्तों, राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित नाथरा की पाल और थूर हुंडेर क्षेत्र लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध हैं, आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लौह अयस्कों में से बैलाडीला में किसका खनन होता है? ऑप्शन है हेमेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट या मैग्नेटाइट। तो सही उत्तर हेमेटाइट, ऑप्शन ए। दोस्तों देखिए, बैलाडीला खान छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में है। यहाँ पर हेमेटाइट लौह अयस्क का खनन किया जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। यहाँ पर देखिए, सोना कोलार से सही है, कोयला झरिया से सही है, लौह अयस्क गुंटूर से ये सही नहीं है, हीरा पन्ना से सही सुमेलित है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुंटूर लौह अयस्क के लिए नहीं प्रसिद्ध है, कोलार सोना के लिए, झरिया कोयला के लिए, पन्ना हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और गुंटूर जो क्षेत्र है ये लौह अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध नहीं है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का लगभग एकाधिकार है किस धातु के उत्पादन में? तांबा, अभ्रक, जस्ता या फिर डोलोमाइट? तो सही उत्तर है जस्ता यानी जिंक उत्पादन में। दोस्तों राजस्थान का लगभग जस्ता पर एकाधिकार है। इंडियन मिनरल ईयर बुक 2021 के अनुसार 1 अप्रैल 2020 की स्थिति में राजस्थान का जस्ता में एकाधिकार है। अगला प्रश्न है, मलाज खंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? आपको बताना है। लिग्नाइट, तांबा, हीरा या लौह अयस्क? तो सही उत्तर तांबा। देखिए, मलाज खंड बालाघाट मध्य प्रदेश में स्थित है, जो कि तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा का सबसे अधिक भंडार पाया जाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, तांबा का सर्वाधिक भंडार राजस्थान राज्य में है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तो आप जानते हैं दोस्तों, खेतड़ी राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। ये तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन ई आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो खेतड़ी राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है और ये तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, बॉक्साइट किसका प्रमुख अयस्क है? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बॉक्साइट जो है एल्यूमिनियम का अयस्क है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। इसका रंग लोहांश की मात्रा के आधार पर सफ़ेद, गुलाबी या लाल पाया जाता है। तो याद रखिएगा, बॉक्साइट अयस्क एल्यूमिनियम का प्रसिद्ध अयस्क है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में टिन अयस्क के प्रमुख भंडार हैं? असम, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़ या पश्चिम बंगाल में? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी। देखिए, याद रखिएगा दोस्तों, किस राज्य में टिन अयस्क का प्रमुख भंडार है? तो ये हो जाएगा छत्तीसगढ़ में। आप जान लीजिए टिन अयस्क जो है ये कैसिस्टेराइट नाम से जाना जाता है और छत्तीसगढ़ भारत का मात्र एक टिन उत्पादक राज्य है। अगला प्रश्न है, सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर कहाँ पाया जाता है? आपको बताना है, मकराना, जबलपुर, जैसलमेर या सिंहभूम में। तो सही उत्तर है मकराना। मकराना आप जानते हैं कि राजस्थान के नागौर जिले में स्थित है और यहाँ से सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर प्राप्त किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संगमरमर क्या है, यानी संगमरमर किस प्रकार की चट्टान का उदाहरण है? तो आप जानते हैं संगमरमर जो है ये कायांतरित या रूपांतरित चट्टान है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। और संगमरमर चूना पत्थर के कायांतरण से बनता है और इसका रासायनिक संगठन जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शैल तंत्रों में से कौन भारत के कोयला निचय या डिपॉजिट्स का प्रमुख स्रोत है? धारवाड़, गोंडवाना, कुडप्पा या विंध्य तंत्र? तो सही उत्तर गोंडवाना तंत्र। दोस्तों आप जान लीजिए कि भारत के कोयला क्षेत्रों में अधिकतम निचले जो अधिकतम निचय हैं गोंडवाना काल से संबंधित हैं। और आप जान लीजिए कि निन्यानवे प्रतिशत से अधिक कोयला भंडार और उत्पादन में गोंडवाना तंत्र जो है भूमिका निभाता है। अगला प्रश्न है कि छोटा नागपुर औद्योगिक क्षेत्र का विकास संबंधित रहा है किससे? बॉक्साइट की खोज से, कोयला की खोज से, लौह अयस्क की खोज से या मैंगनीज की खोज से? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ये कोयला की खोज से, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश झारखंड, उत्तरी उड़ीसा और पश्चिमी बंगाल में विस्तृत है। अपने भारी धातुकर्मी उद्योग के लिए विख्यात है और इस प्रदेश के विकास का मुख्य कारण दामोदर घाटी में कोयले की खोज है। तो यहाँ पर आप देखिए ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, कोरबा कोयला क्षेत्र अवस्थित है कहाँ पर? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल या असम में? तो सही उत्तर है कोरबा जो है वो छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में हसदेव नदी बेसिन क्षेत्र में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, झारखंड में कोयला की खानें स्थित हैं कहाँ पर? झरिया, जमशेदपुर, रांची या लोहरदगा में? तो सही उत्तर है झरिया। झरिया महत्वपूर्ण जो कोयला क्षेत्र है ये झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में लिग्नाइट कोयला के विशालतम भंडार पाए जाते हैं? गुजरात, केरल, राजस्थान या तमिलनाडु में? तो सही उत्तर तमिलनाडु ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों, इंडियन मिनरल ईयर बुक के अनुसार लिग्नाइट कोयले का भंडार और उत्पादन दोनों में तमिलनाडु का भारत में प्रथम स्थान है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, एक प्रसिद्ध स्थल है विश्रामपुर। विश्रामपुर किसके खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो सही उत्तर है विश्रामपुर दोस्तों ये कोयला खनन के लिए प्रसिद्ध है और इसकी अवस्थिति जान लीजिए कि विश्रामपुर छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में स्थित है, जो कोयला खनन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, क्वार्टजाइट कायांतरित होता है किससे? चूना पत्थर से, ऑब्सीडियन से, बलुआ पत्थर से या शैल से? तो सही उत्तर बलुआ पत्थर से। क्वार्ट्जराइट जो है ये कायांतरित होता है बलुआ पत्थर से। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, मौलिक चट्टान बलुआ पत्थर से रूपांतरित चट्टान क्वार्ट्जराइट का निर्माण होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन धातु खनिज नहीं है? देखिए, हेमेटाइट, बॉक्साइट, जिप्सम या लिमोनाइट। तो सही उत्तर है जिप्सम। याद रखिएगा जिप्सम जो है ये धातु खनिज नहीं है, जबकि हेमेटाइट, बॉक्साइट और लिमोनाइट धातु खनिज के उदाहरण हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, ग्रेनाइट पट्टियां और स्लेट बनाए जाते हैं। ये यूपी स्पेशल का प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में ग्रेनाइट पट्टियां और स्लेट कहाँ बनाए जाते हैं? ललितपुर में, झांसी में, चुनार में या चुर्क में? तो सही उत्तर है दोस्तों उत्तर प्रदेश के तीन जिलों ललितपुर, महोबा और बांदा में ग्रेनाइट पाया जाता है। ग्रेनाइट स्लेट का निर्माण ललितपुर में मुख्य रूप से किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत में हीरे की खानें कहाँ हैं, आपको बताना है। तो आप जानते हैं भारत में जो एकमात्र हीरे का उत्पादन करने वाला राज्य है वो मध्य प्रदेश है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। वर्तमान में हीरा खनन की दृष्टि से जो मध्य प्रदेश है, पन्ना और सतना जिले में हीरे के कई महत्वपूर्ण खाने यहाँ पर स्थित हैं।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज केरल में बहुतायत से मिलता है? आपको बताना है। टिन, मैग्नीज, अभ्रक या मोनाजाइट। तो सही उत्तर मोनाजाइट। मोनाजाइट ये बालू का निक्षेप है, ये केरल में बहुतायत से मिलता है और इससे थोरियम प्राप्त होता है जो कि महत्वपूर्ण परमाणुवीय ईंधन है। तो याद रखिएगा, मोनाजाइट बालू का निक्षेप केरल के जो तटीय बालू में पाए जाते हैं और इससे थोरियम प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, जादूगुड़ा प्रसिद्ध है किसके लिए? लौह अयस्क के लिए, मैग्नीज के लिए, सोने के लिए या यूरेनियम के लिए? तो जादूगुड़ा यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है, आप याद रखिएगा। दोस्तों, जादूगुड़ा वर्तमान में झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले में स्थित है। ये यूरेनियम उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, छोटा नागपुर पठार जिस संसाधन में समृद्ध है वो कौन सा है? ऑप्शन है कुशल श्रमिक, खनिज, जल विद्युत या उपजाऊ मृदा। तो सही उत्तर है छोटा नागपुर पठार विभिन्न प्रकार के खनिजों के संसाधन या खनिज संसाधन में समृद्ध है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि लिग्नाइट किसका, लिग्नाइट निम्नलिखित में से किसका प्रकार है? चूना पत्थर, कोयला, तांबा या लौह अयस्क का? तो सही उत्तर एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, पीट और लिग्नाइट ये कोयले के प्रमुख प्रकार हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। और आप जान लीजिए कि लिग्नाइट कोयले में कार्बन की मात्रा 40 से लेकर 40 से लेकर 55% तक होती है। अगला प्रश्न है, एंथ्रेसाइट और बिटुमिन किसके उत्पाद हैं? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो अभी अभी हमने पढ़ा है कोयले के उत्पाद हैं। एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, पीट और लिग्नाइट ये कोयले के प्रकार हैं। एंथ्रेसाइट और बिटुमिन निर्माण के आधार पर कोयला चार प्रकार का होता है, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, पीट और लिग्नाइट। इसमें एंथ्रेसाइट जो है वो सर्वोत्तम किस्म का कोयला होता है जिसमें कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है, कोलार जो कि कर्नाटक है, इसके अतिरिक्त सोने की खान जहां स्थित है वो स्थान कौन सा है? धारवाड़, दावणगेरे, हट्टी या उपर्युक्त में से कोई नहीं? तो सही उत्तर है हट्टी। हट्टी कहाँ पर स्थित है आप जान लीजिए कि दोस्तों हट्टी जो है ये रायचूर जिले में जो है स्थित है और यहाँ से स्वर्ण खनन किया जाता है। अगला प्रश्न है, नमक किस खनिज से उत्पन्न होता है? एजुराइट, पाइराइट, हेमेटाइट या हैलाइट से? तो सही उत्तर है नमक हैलाइड खनिज से उत्पन्न होता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। और आप जान लीजिए हैलाइड एक द्विमिश्रण है जिसका एक भाग हैलोजन परमाणु और दूसरा एक तत्व या मूल होता है।
अगला प्रश्न है, बॉक्साइट कच्चा माल के रूप में किस उद्योग में उपयोग किया जाता है? तो सही उत्तर आप जान लीजिए, बॉक्साइट एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है, इसलिए बॉक्साइट कच्चे माल के रूप में एल्यूमिनियम उद्योग में प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न है, भारत में यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? सोनार, कोलार, सिंहभूम या नेपानगर में? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा भारत में यूरेनियम झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले में जो है पाया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। इसी तरह अगले प्रश्न पर आते हैं कि भारतवर्ष में कौन सा राज्य एंटीमनी का प्रमुख उत्पादक है? हिमाचल प्रदेश, बिहार, उड़ीसा या तमिलनाडु? तो सही उत्तर हिमाचल प्रदेश ऑप्शन ए हो जाएगा आपका सही उत्तर। एंटीमनी सामरिक धातु है जो सीसा, जस्ता और चांदी के साथ मिली हुई पाई जाती है। ये संसाधन हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति जिलों में पाए जाते हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पन्ना मध्य प्रदेश में एक महत्वपूर्ण स्थान है, ये किसके खदान के लिए प्रसिद्ध है? तो मध्य प्रदेश में जो पन्ना है वो हीरा खदान के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, भारतीय खनिजों का भंडार किसे कहा जाता है? इसमें क्षेत्र का नाम दिया गया है, छोटा नागपुर पठार, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार या बघेलखंड का पठार। तो सही उत्तर है भारतीय खनिज पदार्थों का भंडार छोटा नागपुर पठार को कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। और खनिज पदार्थों की समृद्धता के कारण इसे भारत का रूर प्रदेश भी कहा जाता है। रूर प्रदेश जर्मनी का महत्वपूर्ण खनिज उत्पादक क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, अधात्विक खनिज कौन सा है आपको बताना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं संगमरमर, मैग्नीज, चांदी या सीसा। तो सही उत्तर है संगमरमर जो है ये अधात्विक खनिज है, जबकि मैग्नीज, चांदी और सीसा ये धात्विक खनिज के अंतर्गत आते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किन जिलों में भारत की सबसे बड़ी अभ्रक यानी माइका मेखला पाई जाती है? तो सही उत्तर है हजारीबाग, गया और मुंगेर। हजारीबाग, गया और मुंगेर जिले में भारत की सबसे बड़ी अभ्रक मेखला पाई जाती है। इस मेखला के अंतर्गत कोडरमा जिला भी आता है, जिसे कैपिटल ऑफ माइका यानी अभ्रक की राजधानी कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तालचेर। तालचेर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है, कहाँ पर? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड या ओडिशा में। तो सही उत्तर तालचीर या तलचेर ये ओडिशा के अंगुल जिले में प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है।
अगले प्रश्न पर आते हैं कि कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है कहाँ पर? ऊर्जा उत्पादन में, लोहा इस्पात संयंत्र में, रेलवे में या वाष्पीय जहाजों में। तो सही उत्तर है भारत के लिए कोयला अपरिहार्य संसाधन है। देश के ऊर्जा उत्पादन में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कहाँ लिग्नाइट के प्रमुख भंडार नहीं हैं? गुजरात, पश्चिम बंगाल, झारखंड या पुडुचेरी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर आपका है झारखंड में लिग्नाइट के भंडार नहीं है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप जान लीजिए भारत में लिग्नाइट के निक्षेप तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर और पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। झारखंड में लिग्नाइट के भंडार नहीं हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ स्थित अमरकंटक पठार में किस खनिज के प्रचुर भंडार उपलब्ध हैं? आपको बताना है। बॉक्साइट, कोयला, कच्चा लोहा या अभ्रक। तो सही उत्तर बॉक्साइट, ऑप्शन ए। याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के अमरकंटक पठार में बॉक्साइट खनिज का प्रचुर भंडार उपलब्ध है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं कि कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? तो कुडनकुलम कई बार नाम आता है, आप जानते हैं कि कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, चार शब्दों में से एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिससे अन्य तीन सदस्य संबंधित हैं, वह वर्ग समूह पहचानें। कोयला, नरम कोयला, पत्थर का कोयला या भूरा कोयला। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा कोयला एक शब्द वर्ग समूह है जिसमें अन्य तीनों नरम कोयला, पत्थर कोयला और भूरा कोयला शामिल हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से क्या धात्विक खनिजों की श्रेणी से संबंधित नहीं है, यानी कौन सा खनिज धात्विक श्रेणी में नहीं आता है? टिन, निकल, बॉक्साइट या कोयला। तो सही उत्तर है कोयला। आप देख सकते हैं टिन, निकल, बॉक्साइट, लोहा, सोना, जस्ता, तांबा धात्विक खनिज हैं, जबकि कोयला और संगमरमर ये अधात्विक खनिज के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? थोरियम, टैल्क, माइका या गैलेना। तो सही उत्तर थोरियम। देखिए केरल के समुद्री तट पर रेत में मोनाजाइट बालू पाया जाता है जो कि थोरियम का प्रमुख स्रोत है। इसका उपयोग परमाणु ऊर्जा के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, चूने का पत्थर किसके तरह का चट्टान है? सेडिमेंट्री, इग्नियस, मेटामॉर्फिक या मेटासेडिमेंट्री? तो सही उत्तर है चूना पत्थर एक सेडिमेंट्री राख या अवसादी चट्टान की तरह है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लौह के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? यह धातु चुंबकीय होती है, सही है। लौह स्टील नामक एक एलाय बनाता है, सही है। कास्ट आयरन ब्रिटल होता है, सही है। लौह की एलाय स्टील कठोर होती है। तो कौन सा कथन जो है असत्य है? आप जान लीजिए कि ऑप्शन डी आपका असत्य है। दोस्तों आप जान लीजिए लौह की मिश्र धातु स्टील इस्पात कठोर न होकर मृदु क्रिस्टलीय और चमकदार होती है। उसके बनाने में मुख्यतः पिटवा या ढलवा लोहा का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न और खनिज संसाधन से महत्व संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो भाग एक है, इसका आज का लास्ट क्वेश्चन है, लौह का शुद्धतम प्रकार कौन सा है? Cast iron, pig iron, steel या राट आयरन? तो सही उत्तर है राट आयरन, याद रखिएगा। दोस्तों पिटवा लोहा या राट आयरन सबसे शुद्ध लोहा होता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो भारत के भूगोल के अंतर्गत महत्वपूर्ण खनिज संसाधन से संबंधित प्रश्नों का भाग एक, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।